हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है dk General studies में। दोस्तों, आप सभी के लिए यहाँ पर मैं क्लास लेकर आया हूँ जो कि छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती का क्लास है और यह तीसरे नंबर का क्लास है जो कि बाल विकास और शिक्षा शास्त्र का यह क्लास है। आपके दोनों एग्ज़ाम वर्ग आपके दो और वर्ग तीन दोनों के लिए यह काफ़ी महत्वपूर्ण है। जितने भी मैं प्रश्न लेकर आया हूँ सभी सिलेक्टेड प्रश्न हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, जो भी आप शिक्षक की तैयारी कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इस चैनल में आपको निःशुल्क तैयारी करवाई जाएगी, जो कि सिलेबस वाइज यहाँ पर टीचर का क्लास स्टार्ट हो चुका है। तो जो भी आप पहली बार देख रहे हैं आप क्लास में जुड़ जाइए और क्लास को यहाँ पर आप सब्सक्राइब कर लीजिए जो चैनल है, और बेल घंटी के जो ऑल बटन है उसको भी प्रेस कर ले, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक अवश्य पहुँचे। और क्वेश्चन पसंद आए तो लाइक करिए, साथ ही साथ जो भी दोस्त आपकी तैयारी कर रहे हैं शिक्षक भर्ती का उन तक शेयर करिए, और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक नीचे दिया गया है उसको भी जरूर से ज्वाइन करिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। पहला यहाँ पर जो क्वेश्चन है तीसरे नंबर का क्लास है बाल विकास का, और मैंने अलग से यहाँ पर प्लेलिस्ट बना दिया हूँ, आप वहाँ पर जाकर सभी क्लास देख सकते हैं। कंप्यूटर का वहाँ पर दो क्लास और शिक्षा यहाँ पर शास्त्र का तीन क्लास हो चुका है। तो आइए देखते हैं। पहला प्रश्न है, पियाजे के विकास की अवधारणाओं में संवेदी गामक अवस्था समायोजित करता है। चार ऑप्शन है, अनुकरण, स्मृति और मानसिक प्रस्तुतिकरण, विकल्पों की व्याख्या एवं विश्लेषण करने की क्षमता, तार्किक रूप से समस्या के समाधान की क्षमता, सामाजिक मुद्दों से सरोकार। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा, अनुकरण, स्मृति एवं मानसिक प्रस्तुतिकरण इसका सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों, जल्द ही बारह हज़ार चार सौ नवासी पदों के लिए यहाँ पर शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी होने वाला है, जिसमें ज़्यादातर वर्ग दो और वर्ग तीन की भर्तियाँ हैं, जो कि बस्तर और सरगुजा दो संभाग के लिए यहाँ पर वैकेंसी निकलनी है और जल्द ही इसके लिए यहाँ पर विज्ञापन जारी हो जाएगा और व्यापम के द्वारा यह एग्ज़ाम लिया जाएगा। तो आप अच्छे से तैयारी करिए जो भी इसकी योग्यता रखते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा नंबर क्वेश्चन है, अधिगम का शिक्षा में योगदान है। तो व्यवहार परिवर्तन में, नवीन अनुक्रम प्राप्त करने में, समायोजन में, उपयुक्त सभी। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा। अधिगम का जो शिक्षा में योगदान यहाँ पर व्यवहार परिवर्तन करने में भी होता है, नवीन अनुक्रम प्राप्त करने में भी होता है और समायोजन करने में। तो इसका सही आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है तीसरा नंबर, व्यक्तिगत निदान विधि का उपयोग विशेषतः किसके लिए की जाती है? तो यहाँ पर जो व्यक्तिगत निदान विधि है उसका उपयोग क्या चीज़ के लिए किया जाता है यहाँ पर? तो बुद्धिमान बालकों का अध्ययन के लिए, असामान्य एवं संतुलित बालकों का अध्ययन, दुर्बल बालकों का अध्ययन या सामान्य बालकों का अध्ययन। तो तीन का यहाँ पर करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, दुर्बल बालकों का अध्ययन के लिए व्यक्तिगत निदान विधि का प्रयोग किया जाता है। चौथा नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, आपके लिए शिक्षा शास्त्र से तीस प्रश्न पूछे जाएंगे जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। यह आपका प्लस पॉइंट रहता है शिक्षा और आपका इंग्लिश, हिंदी, गणित, ये चार जो होता है लगभग सौ नंबर के आसपास से यहाँ से आप प्रश्न पूछेंगे, सौ एक सौ दस, तो इसको आपको जरूर देखना है। इसका सिलेबस मैंने पहले ही बता दिया हूँ, तो आप जाकर नीचे देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है चौथा नंबर, एक शोधकर्ता के रूप में आप निम्नलिखित में से कौन से शीर्षक को अनुसंधान प्रस्ताव में शामिल नहीं करेंगे या सम्मिलित नहीं करेंगे? अनुसंधान समस्या का पृष्ठभूमि, अनुसंधान के उपकरण, अनुसंधान के लिए मूल विस्तृत व्याख्या और अनुसंधान की परिकल्पनाएं। तो इसका चार का जो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, अनुसंधान के लिए मूल विस्तृत व्याख्या। अगला प्रश्न है पांचवा नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा चिंतन अनुसंधान से संबंधित है? परंपरागत चिंतन, विकेंद्रीय चिंतन, वैज्ञानिक चिंतन या उपरोक्त सभी। तो पांच का करेक्ट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। दोस्तों अधिकांश ऐसे प्रश्न होते हैं जिनमें उपरोक्त सभी रहता है, तो मानकर चलिए लगभग अगर पांच प्रश्न दिया है तो मानकर चलिए चार प्रश्न का आंसर उपरोक्त सभी होगा, एक का यहाँ पर मिस्टेक हो सकता है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। अगला छठवां नंबर, विद्यार्थियों की उपलब्धियों का मूल्यांकन करने के लिए शालाओं में उपयोग की जाने वाली विधियां हैं, तो परिणात्मक एवं निरीक्षण विधि, परिणात्मक एवं गुणात्मक विधि, गुणात्मक एवं साक्षात्कार विधि, इनमें से कोई नहीं। तो सिक्स का सही आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा, परिणामात्मक एवं गुणात्मक विधि इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है यहाँ पर सातवां नंबर, जो बालक स्कूल के जीवन के मध्य में अपनी आयु स्तर की कक्षा से एक नीचे की कक्षा का कार्य करने में असमर्थ हो वह बालक होता है। तो पिछड़े बालक, मानसिक रूप से मंद बालक, समस्यात्मक बालक या मादक द्रव्य का सेवन करने वाला बालक। तो सात का यहाँ पर सही आंसर ए हो जाएगा, पिछड़ा बालक। सिंपल है। अगला प्रश्न है, किसी बालक की वास्तविक आयु आठ वर्ष और मानसिक आयु बारह वर्ष, तो उस, तो उसकी बुद्धि लब्धि क्या होगी? तो एक सौ पैंतीस, एक सौ चालीस, एक सौ पैंतालीस या एक सौ पचास। तो एट का सही आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा, एक सौ पचास। अगला मूल्यांकन का उद्देश्य है बच्चों को उत्तीर्ण अनुत्तीर्ण घोषित करना, बच्चों ने क्या सीखा यह जानना, बच्चे के सीखने में आई कठिनाई को जानना या उपयुक्त सभी। तो नौ का यहाँ पर जो सही आंसर डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी हो जाएगा। अगला प्रश्न है दसवां, विद्यार्थी और शिक्षक के बीच की एक जो संवादात्मक प्रक्रिया है जो सीखने के वातावरण में बदलाव लाती है वह है, तो क्या हो जाएगा? विद्यार्थी और शिक्षक के बीच जो एक संवाद की प्रक्रिया होती है और जो सीखने के वातावरण में बदलाव लाती है उसको क्या कहा जाता है? तो मूल्यांकन, आकलन या उपयुक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो दस का करेक्ट आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, ए और बी दोनों हो जाएगा। अगला है यहाँ पर ग्यारहवां नंबर, प्राथमिक कक्षाओं में विषय वस्तु की निरसता दूर करने के लिए जो शिक्षक को उपयुक्त शिक्षण नीति का उपयोग करना चाहिए वह कौन सा है? तो यहाँ पर क्वेश्चन सिंपल है, प्राथमिक जो कक्षाएं हैं जैसे कि फर्स्ट से लेकर पाँचवीं तक या सिक्स से आठवीं तक सभी प्राथमिक में आते हैं, तो किसी विषय वस्तु की जो कमजोरी है उसको दूर करने के लिए शिक्षक को कौन सी विधि का उपयोग करना चाहिए? तो वार्तालाप नीति, प्रश्नोत्तर नीति, प्रदर्शन नीति या खेल एवं मनोरंजन नीति। तो इसका सही आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा, खेल एवं मनोरंजन नीति के द्वारा आज के डेट में पढ़ाई के स्तर काफ़ी अच्छा होता है। जो छोटे बालक होते हैं उसको खेल के माध्यम से आप अच्छे से सिखा सकते हैं, कुछ भी चीज़ यहाँ पर बना के, कुछ भी वस्तु बना करके, तो यह इम्पोर्टेंट है। अगला है बारहवां नंबर, शैशवावस्था होती है तो पाँच वर्ष तक, बारह वर्ष तक, इक्कीस वर्ष तक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा, पाँच वर्ष तक। जो शैशवावस्था होती है वह पाँच वर्ष तक होती है। अगला है शैक्षणिक भ्रमण अधिगम के लिए आवश्यक साधन क्यों है? यह रटने की आदत का विकास करता है, पाठ्य चर्चा समय पर पूर्ण होती है, यह कल्पना शक्ति का विकास करता है, भ्रमण के स्थान से प्राप्त ज्ञान स्थायी होता है। एकदम परफेक्ट है। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर डी होता है कि भ्रमण, अगर आप कहीं भ्रमण के लिए गए हैं तो आपको याद हो जाता है कि हाँ हम लोग इस दार्शनिक स्थल पर गए थे, या इस डैम में गए थे घूमने, या इस जो जगह है कोई भी धार्मिक स्थल है या इत्यादि जगह में अगर एक बार आप चले गए हैं तो आप मानकर चलिए उसको आप भूलेंगे नहीं, हमेशा याद रहती है। तो ये इम्पोर्टेंट है। अगला है जैसे fourteen number question, Bloom's domains of learning और संज्ञानात्मक मनोप्रेरणा, यहाँ पर खाली स्थान है तो उपरोक्त रिक्त स्थान के लिए सही उत्तर का चयन करना है। संज्ञानात्मक एवं मनोप्रेरणा, ज्ञानात्मक, भावात्मक या शारीरिक दक्षता। तो इसका सही आंसर यहाँ पर आपका हो जाएगा सी हो जाएगा, भावात्मक। अगला प्रश्न है फिफ्टीन नंबर, निम्न में से कौन सी मूल्यांकन विधि है? तो प्रश्नावली, साक्षात्कार, मतसूची या उपयुक्त सभी। तो उसका सही आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी एक मूल्यांकन की विधि है, चाहे आप प्रश्नावली के माध्यम से करिए या इंटरव्यू के माध्यम से या मतसूची के माध्यम से। अगला है सिक्सटीन नंबर, क्रियात्मक अनुसंधान का प्रमुख कार्य है तो नए तथ्यों की खोज करना, स्थानीय समस्याओं का समाधान करना, ज्ञान देना, नई व आधारभूत समस्याओं का समाधान करना। तो उसका सही आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा, स्थानीय समस्याओं का समाधान करना क्रियात्मक अनुसंधान का प्रमुख कार्य होता है। अगला है बालक में क्रियाओं को नियमित करने तथा रुचि उत्पन्न करने के लिए कौन सा कारक उत्तरदायी है? प्रेरणा, समझ, ज्ञान या स्व अध्ययन। तो बालकों में जो नियमित रुचि है उसको उत्पन्न करने के लिए कौन सा कारक उत्तरदायी होता है? तो उसका सही आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा, प्रेरणा। अगला क्वेश्चन है अठारहवां नंबर, एक शिक्षक गद्य व सब्जियों फलों के चित्र का उपयोग अपने विद्यार्थियों के साथ चर्चा करता है। विद्यार्थी विवरण से जोड़कर पोषण तथ्यों को सीखते हैं। इस दृष्टिकोण का आधार क्या होगा? तो सीखने की क्लासिकल अवस्था, पुनर्बलन का सिद्धांत, सीखने का क्रिया प्रस्तुत अनुकूलन, ज्ञान का निर्माण। तो इसका सही आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, सीखने की क्रिया वस्तु अनुकूलन करना। अगला निम्न से कौन सा कथन असत्य है? इसमें चार कथन दिया है, इनमें से असत्य कथन हमको बतानी है। उन्नीसवां नंबर है, अक्षम व्यक्तियों के प्रति विपरीत विचार एवं भावना बच्चों बच्चा बड़ों से सीखता है। विशेष आवश्यकताओं वाले बच्चे दूसरे क्षेत्रों में कार्य करने में अक्षम होते हैं। शारीरिक अक्षमता वाला बच्चा मानसिक अक्षमता नहीं रखता। तो उन्नीस का यहाँ पर जो करेक्ट आंसर आपको क्या हो जाएगा, तो इसका सही आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा। ए और बी दोनों यहाँ पर असत्य हैं, तो इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। अगला है बीसवां नंबर, अध्ययन की दृष्टि से व्यक्तिगत विभिन्नताओं का महत्व है तो विद्यार्थियों की व्यक्तिगत शिक्षण व्यवस्था, व्यक्तिगत रुचियों के अनुसार गृह कार्य देना, विद्यार्थियों का समरूप समूहों में वर्गीकरण या उपरोक्त सभी। तो ट्वेंटी का यहाँ पर जो सही आंसर है करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, विद्यार्थियों का समरूप समूहों में वर्गीकरण। तो बीस का करेक्ट आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला है इक्कीसवां नंबर, विभेदकारी परीक्षण अंतर करता है। विभेदकारी जो परीक्षण है वो अंतर किसका करता है? तो कमजोर विद्यार्थियों में, सामान्य विद्यार्थियों में, प्रतिभाशाली विद्यार्थियों में, उपयुक्त तो सभी। तो इसका सही आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाईसवां नंबर क्वेश्चन है, किसने कहा एक व्यक्ति का दूसरे व्यक्ति से अंतर एक सार्वभौमिक घटना जान पड़ती है? टायलर, स्किनर, क्रोको व वुडवर्थ। तो इसका सही आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा, टायलर ने यह कहा था कि एक व्यक्ति का दूसरे व्यक्ति से अंतर एक सार्वभौमिक घटना होती है। अगला है तेईसवां नंबर, एक बालक जो शारीरिक दोषों से ग्रस्त है उसमें उत्पन्न होती है तो संवेगात्मक स्थिरता, अच्छी आदतें, मिथ्या अभिमान या हीनता की भावना। तो डी हो जाएगा, एक जो दिव्यांग बालक होता है उसमें एक हीनता की भावना होती है। तो अगला क्वेश्चन है यहाँ पर चौबीसवां नंबर, तर्क, जिज्ञासा और निरीक्षण शक्ति का विकास होता है तो छः वर्ष की आयु में, आठ वर्ष की आयु में, ग्यारह वर्ष की आयु में, पंद्रह वर्ष की आयु में। तर्क जो होता है, जिज्ञासा होता है और निरीक्षण। तो उसका सही आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, ग्यारह वर्ष की आयु में यहाँ पर इसका विकास होना स्टार्ट हो जाता है। अगला प्रश्न है पच्चीसवां नंबर, एक शिक्षक को स्कूल में प्रथम बार आए विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के साथ क्या करना चाहिए? उसकी विशेष आवश्यकताओं के अनुसार विशेष स्कूल में जाने की सलाह, बच्चों के अभिभावक से सहयोग, सहयोगी योजना की चर्चा, अन्य बच्चों से अलग करना, बच्चों के विशेष आवश्यकताओं के स्तर की जांच के लिए प्रवेश परीक्षा। तो इसका सही आंसर यहाँ पर आपको पच्चीस का करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, बच्चे के अभिभावक से सहयोग, सहयोगी योजना की चर्चा। अगला प्रश्न है, सीखने की जो स्थानांतरण है, सीखने की जो स्थानांतरण क्या है, तो यहाँ पर सीखी गई वस्तु को संभालना, सीखी हुई तकनीक का वैसा ही उपयोग, सीखी हुई वस्तु का अन्य परिस्थितियों में प्रयोग, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, सीखी हुई वस्तु का अन्य परिस्थितियों में प्रयोग हो जाएगा। अगला है, सीखने की खेल विधि उपयोगी है, तो बाल्यावस्था हेतु, पूर्व बाल्यावस्था हेतु, युवावस्था हेतु या परिपक्वता हेतु। तो सत्ताईस का सही आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा, पूर्व बाल्यावस्था हेतु यहाँ पर सीखने की खेल विधि उपयोगी है। अगला है, संवेगात्मक रूप से अभिप्रेरित बच्चों की मुख्य विशेषता है, तो उनका अति प्रक्रियात्मक स्वभाव, उनका अंतर्मुखी स्वभाव या अपने विचार प्रकट करने का संतुलित तरीका या उनका विषादग्रस्त व्यवहार। तो इसका सही आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, अपने विचार प्रकट करने का यहाँ पर जो संतुलित तरीका है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है उनतीसवां नंबर, आशा चौदह वर्ष की आयु में वह सब कार्य करते हैं जो अधिकतर छः से सात वर्ष के बच्चे करते हैं। आशा की अवस्था का कारण क्या है? तो मानसिक अक्षमता, अपंगता, अनुवांशिकता या कुपोषण। तो इसका सही आंसर यहाँ पर मानसिक अक्षमता हो जाएगा। तो इस तरह के बहुत सारे बच्चे होते हैं जो कि उम्र ज़्यादा रहता है, बट जो ब-, छोटे बच्चों का काम करते हैं। आप मूवी में भी देख सकते हैं, कई मूवी ऐसा बना है जिसमें ऐसे ही होते रहते हैं। अगला है थर्टी नंबर क्वेश्चन, व्यक्तिगत भिन्नताओं के मापन का सर्वोत्तम जो मापनी है क्या है? तो नमित मापनी, अंतराल मापनी या क्रम सूचक मापनी या समानुपाती मापनी। तो इसका सही आंसर यहाँ पर अंतराल मापनी हो जाएगा, करेक्ट आंसर। तो इसका जो मापन के सर्वोत्तम क्या है? अंतराल मापनी। तो दोस्तों इस तरह आपके थर्टी क्वेश्चन जो कि टॉप थर्टी है और आपके जो शिक्षा शास्त्र है और बाल विकास से, तो यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएंगे, फंसेंगे। तो आप अच्छे से तैयारी करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, कंटिन्यू निःशुल्क यहाँ पर क्लास आएगा, तो आप क्लास में बने रहिए और बेल घंटे का बटन को भी प्रेस कर कर रखे रहिए। कुछ भी डाउट्स हो तो नीचे कमेंट करिएगा। तो चलिए दोस्तों, धन्यवाद।